बच्चों, एनटीए का नोटिफिकेशन आ चुका है और 2024 में jee main का एग्ज़ाम January में और April में होना है। अब इसमें कौन से attempt पर बच्चे को फोकस करना चाहिए, कितना फोकस करना चाहिए, कौन सा attempt यानी January या April में से उसके लिए बेटर है, ये चूज़ करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अदरवाइज़ ये जो January वाला attempt है ये बच्चों के लिए एक Trap साबित हो जाता है और इसके चलते उनका April का attempt भी बिगड़ जाता है, ख़राब हो जाता है। कैसे कैसे ये डिसाइड किया जाए कि कौन से attempt पर हमें फोकस ज़्यादा करना चाहिए? ठीक है, आइडियली ये लगता है कि January वाला attempt भी बहुत अच्छे से जाना चाहिए और April वाला भी, ठीक है, ये एक आइडियल सिचुएशन है। लेकिन अब आते हैं ज़रा उसकी रियलिस्टिक सिचुएशन पे और कैसे डिसाइड करना है कि कौन से attempt पर हमें ज़्यादा फोकस करना है। Let's begin. अगर आपका इस समय 50% syllabus अराउंड कंप्लीट है, यानी बेटा ये सितंबर चल रहा है, सितंबर 2023 चल रहा है, अगर इस समय आपका 50% के आसपास syllabus कंप्लीट है तब तो आपको January वाले attempt पर पूरी तरह से फोकस करना चाहिए। लेकिन इन प्रैक्टिस ये देखा जाता है, ये होता नहीं। इस समय इन जनरल कोचिंग्स में 30% 40% के आसपास syllabus पूरा होता है। तो अगर आपका 50% के आसपास syllabus कंप्लीट है तो आप January वाले पर फोकस करिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं है, अगर आप उससे कम पर स्टैंड कर रहे हैं तो January वाले attempt को आप सिर्फ एक प्रैक्टिस के फॉर्म में देना चाहें तो आप ज़रूर दे दें, अदरवाइज़ आपको April पर फोकस करना चाहिए। गलती लोग कहाँ करते हैं, अब इसकी बात कर लें, क्योंकि होता क्या है कि अब वो एक एंग्जाइटी में कि हमें January वाला एग्ज़ाम देना है, हमारा syllabus अभी 30% ही है, तो वो क्या करेंगे, formula याद कर लिया या थोड़ा बहुत सॉल्व एग्जाम्पल देख लिया या थोड़ा बहुत इधर उधर से कुछ वीडियो वन शॉट और शॉट देख करके ये सोचते हैं कि हम लोग January वाले attempt के लिए अपना syllabus जल्दी कंप्लीट कर लें। बेटा syllabus कंप्लीट करने का तो वहाँ कोई भी एक मार्क्स भी नहीं मिलता ना आपको, एक सिंगल मार्क्स भी नहीं मिलता इस बात के लिए कि आपका syllabus कंप्लीट था कि नहीं। वहाँ तो आपको उस क्वेश्चंस पे परफॉर्म करना होता है, वहाँ पे तो क्वेश्चंस पर आपको अपनी परफॉर्मेंस दिखानी होती है। तो अगर आपका syllabus आपने जल्दबाजी में कंप्लीट कर भी लिया तो आपका टॉपिक पर कमांड तो है नहीं, तो वहाँ पर जाकर के आप क्वेश्चंस कर नहीं पाते। ठीक, पहली गलती यहाँ हो जाती है। फिर क्या होता है कि अब उसका, क्योंकि एक जनरल एंग्जाइटी होती है कि अगर एग्ज़ाम दिया है तो उसका रिजल्ट का वेट कर लें, कुछ समय उसके रिजल्ट का वेट करने में बर्बाद हो जाता है। उसके बाद फिर April अगले attempt के लिए फिर से लगते हैं, तो नतीजा ये होता है कि वो अपना एक डेढ़ महीना पूरा चौपट कर लेते हैं। और इधर चूंकि उन्होंने syllabus को बहुत अच्छे से तैयार नहीं किया, सिर्फ पढ़ने से काम नहीं चलता, उस पर आपने क्वेश्चंस लगाए कि नहीं, आपने कितनी प्रैक्टिस की है, कितने टेस्ट पेपर दिए, उसके अकॉर्डिंग आपका टॉपिक तैयार होता है। तो अब वो सब तो किया नहीं है, तो ये चैप्टर्स भी इधर वीक हैं और उधर टाइम भी अपना गंवा दिया। नतीजा ये होता है कि बेटा उनके लिए January attempt एक Trap बन के रह जाता है, वो उसमें उलझ करके रह जाते हैं। और नतीजा ये होता है कि जो April वाले attempt में उनकी स्कोरिंग आ सकती थी, अच्छी स्कोरिंग आ सकती थी, वो भी नहीं आ पाती।
तो बेटा आपको इस चीज़ को अपने खुद पर लेकर के समझना पड़ेगा। आपकी खुद की पोजीशन इस समय क्या है उसको बिल्कुल रियलिस्टिक वे में आपको जज करना होगा और उसके बाद फिर आप ट्राई करो, क्योंकि अगर आप प्लान्ड वे में तैयारी करते हो तो 99 परसेंटाइल स्कोर करना एक आसान काम है, आसान काम है। लेकिन हाँ, उसके लिए आपको एक बहुत प्लान्ड वे में चलना होता है, ठीक है। तो आप इस चीज़ को अपने आप से अच्छे से डिसाइड करो। बेटा फिजिक्स में आपकी प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए आप physics moonshot का जो ऐप है उसको डाउनलोड कर लो। उसमें आप फ्रीली अपने डाउट्स भी पूछ सकते हैं, उसमें फ्री में आप टेस्ट भी दे सकते हैं। जो जो चैप्टर्स आपके तैयार हैं आप उसके हिसाब से उसके टेस्ट दे करके उसकी मार्किंग दे सकते हैं, उसके सॉल्यूशंस देख सकते हैं, उसमें अगर कहीं कोई डाउट है तो उसे चैट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब अगर आपका कोई पर्टिकुलर चैप्टर वीक है, सपोज आपका सिंपल हार्मोनिक मोशन वीक है, तो अब आप उसको कैसे तैयार करोगे? मान लो आपका थर्मल कंडक्शन रेडिएशन वीक है, तो उस ऐप पर वो chapter wise courses भी लोड है और वो पूरा बेसिक लेवल से लेकर के पूरा हाई लेवल तक के हैं, अलॉन्ग विद असाइनमेंट और एससीवी के क्वेश्चंस एटसेट्रा। तो बहुत ही नॉमिनल प्राइस पर वो अवेलेबल है, तो आप उसको लेकर के अपने चैप्टर को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, जो भी चैप्टर आपका वीक है, ठीक है। तो बच्चों इस तरह से आप अपनी प्रिपरेशन को करो और कमेंट बॉक्स में ये लिखो कि आपका कितना परसेंट सिलेबस अभी कंप्लीट है, और उसमें ये भी लिखो कि I will crack IIT mains this year with more than 99 percentile, ठीक है। God bless you.